indian army की तैयारी करने वाले बच्चों के मन में एक सवाल रहता है कि indian army ki training किस प्रकार होती है। तो हमारे साथ आज मौजूद हैं जो कि भारतीय सेना में सैनिक हैं, विपिन कुमार तिवारी। जय हिंद, नमस्कार साथियों, मैं प्रियांशु तिवारी एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं Sitapur Physical Academy में। साथियों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम डिस्कस करेंगे कि indian army ki training kaise hoti hai. साथियों, indian army ki training का पहला दिन किस प्रकार होता है, जब एक बच्चा अपने माता-पिता से बिछड़ के वहाँ पर सभी लोग नए होते हैं और वहाँ पर जाता है, वहाँ के माहौल का नहीं पता होता है कि वहाँ का माहौल किस प्रकार है, कौन-कौन से लोग मिलेंगे, किस-किस राज्य के मिलेंगे, किस-किस ज़िले से मिलेंगे। तो बहुत-बहुत स्वागत है आपका Sitapur Physical Academy में विपिन कुमार तिवारी जी। आप बताएंगे कि indian army ki training किस प्रकार होती है। जी, जय हिंद।
जय हिंद गुरुजी। indian army ki training जो पहले दिन बच्चा जाता है, जाने के बाद जो उसको ज्वाइनिंग लेटर मिलता है, वो ज्वाइनिंग लेटर वहाँ उसके डॉक्यूमेंट सबमिट होते हैं।
जी। जी।
सबमिट होने के बाद फिर उसको छोड़ दिया जाता है।
जी।
फिर चार दिन तक लगातार कार्रवाई चलती रहती है, क्योंकि उसके डॉक्यूमेंट की जो कार्रवाई होती है, ड्रिल ग्राउंड लिया जाए ले जाया जाता है घुमाने के लिए, और डब्ल्यू टी ग्राउंड ले जाया जाता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
इधर उधर जितने वहाँ पर ट्रेनिंग के जहाँ जहाँ ट्रेनिंग होने की संभावना होती है वहाँ उसको घुमाया जाता है पूरे ट्रेनिंग सेंटर में चार दिन तक। फिर चार दिन ट्रेनिंग की फिर डेट निश्चित कर दी की दी कर दी जाती है कि आज दो तारीख से ट्रेनिंग होना है कि एक तारीख से होना है। उसके एक दिन अगर दो तारीख से ट्रेनिंग होना है तो पहली तारीख को शाम को वही सात बजे सबके फ़ोन जमा हो जाते हैं।
जी।
फ़ोन जमा होने के बाद बंदे को थोड़ा फील होता है अंदर से कि काश मेरा फ़ोन ना जमा हुआ होता। जब फ़ोन जमा होने के बाद हर आज का ऐसा समय आ चुका है कि बंदे को, हर बंदे को फ़ोन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि फ़ोन का नशा हो चुका है कि हर दो चार मिनट में बंदा अपने जेब में एक बार हाथ ज़रूर लगाता है कि मेरा फ़ोन मेरे पास है।
जी।
तो हर एक डेढ़ घंटे बाद जब इधर उधर घूमेगा या खाना खाएगा, लंगर जाएगा या कोई काम करने के बाद जि-, जितनी बार जेब में हाथ लगाता है, जब फ़ोन नहीं मिलता है तो उसको बहुत फील होता है कि मैं कहाँ आ गया हूँ।
जी। हाँ, हाँ।
फिर धीरे धीरे वो दिन निकल जाता है। फिर उसको, उसको पूरा टाइमली मिल जाता है कि तुमको सुबह पाँच बजे तुम्हारी पीटी है तो बंदे को सुबह चार बजे उठना पड़ता है। वही फौज का पूरा शेड्यूल है कि सेविंग करना है, फ्रेश होना है, उसके बाद पा-, हाँ, सो रोज करना होता है सेविंग।
सेविंग रोज करना होता है? जी।
फिर पाँच बजे वहाँ बेसल बज जाएगी, चार बजे उसको अगर पाँच बजे बेसल बजना है तो आपको एक घंटा पहले उठना पड़ेगा, क्योंकि अपना मेंटेनेंस खुद करना पड़ेगा।
जी।
क्योंकि अपना मेंटेनेंस करके लाइन की साफ़ सफाई करके अपना जो बिस्तर है उसको फोल्ड करके अच्छे से रखे, क्योंकि सेना में वही शेड्यूल जो चलता है तो पता है। वो सारी कार्रवाई करने के बाद फिर आपको बेसल बजेगी। बेसल बजने के बाद सभी लोगों को एक जगह फॉलिंग होना पड़ेगा।
जी।
फॉल फॉलिंग का होता है कि या बैरक बनी होती इधर उधर दूर दूर जवान सारे लेटे होते हैं, फिर बेसल बनने के बाद एक जगह एकत्रित होने के
फॉलिंग का सर मतलब क्या है? सारे जवान को एकत्रित होना ही फॉलिंग कहते हैं।
फॉलिंग कहते हैं। फिर वहाँ पर काउंट होता है कि सारे जवान काउंट होने के बाद फिर उनको पुनः पीटी के लिए मार्च किया जाता है।
जी।
सुबह पीटी होती है, पीटी होने के बाद फिर आते हैं बंदे, दूसरी नेक्स्ट पीरियड आठ बजे से होती है, तो फिर ब्रेकफास्ट मिलता है, ब्रेकफास्ट खाते हैं, फिर पुनः तैयार होने के बाद पुनः वर्दी में तैयार होके और पुनः आ जाते हैं वो लोग।
जी।
आने के बाद फिर
सर वो जो रोल कॉल की ड्रेस होती है सुबह की फॉलिंग की, तो सर वो क्या मतलब चेंज होती है?
हाँ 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 हाँ, वो पीटी की ड्रेस होती है।
अच्छा, अच्छा, जी।
तो पीटी में एक हाफ चड्ढा होगा और एक टी शर्ट होगी, उसमें पीटी होती।
जी, जी।
पीटी होने के बाद जब पुनः परेड होगी आपकी तो उसमें पुनः फुल वर्दी में आपको जाना पड़ेगा।
जी। जी।
फिर फुल वर्दी में जाओगे, फिर वो ट्रेनिंग का यही शेड्यूल होता है कि पहले आपको डब्ल्यू टी ग्राउंड में जाना पड़ेगा। अगर डब्ल्यू टी वाला पीरियड है, ये चालीस मिनट का एक पीरियड होता है, दो दो पीरियड होते हैं। अगर पीटी ग्राउंड में पीटी का पीरियड है तो वहाँ की ड्रेस अलग होगी, डब्ल्यू टी ग्राउंड की अलग होगी।
जी।
वहाँ की और डब्ल्यू टी ग्राउंड में डांगरी मिलती है और पीटी ग्राउंड में वही हाफ निक्कर और टी शर्ट वो अलग होती है।
जी। जी।
फिर क्लास के लिए अगर पुनः जाओगे, दो पीरियड क्लास के होते हैं, उसमें चालीस चालीस मिनट के, तो क्लास में आपको फुल वर्दी में जाना पड़ेगा, पूरा मेंटेनेंस के साथ, ऊपर पूरी ड्रेस होगी प्रॉपर।
जी।
फिर साढ़े बारह बजे तक पूरा आपका क्लास चलेगा। क्लास चलने के बाद पुनः आपको छोड़ दिया जाएगा। फिर आओगे आप लंगर में खाना वाना खाओगे। खाना खाने के बाद फिर तीन बजे विसल बजने के बाद सब लोग एकत्रित होंगे। फिर गेम परेड होगा जिसमें गेम खिलाया जाएगा छः बजे।
सर थोड़ा-सा होल्ड करेंगे। अ, नाश्ते में क्या-क्या मिलता है वैसे ट्रेनिंग में?
ट्रेनिंग में नाश्ते में सुबह का नाश्ता जो होगा तो उसमें एक मीनू दिया होता है कि आज तुमको नाश्ते में पूरी सब्जी, तो कल तुमको अलग से, परसों ब्रेड दूध है तो नरसों खिचड़ी है, उसका पूरा मेनू दिया होता है।
अच्छा, अच्छा।
मेनू लिखा लगा होता है वहाँ बोर्ड पे कि का, कल क्या बनेगा, आज क्या बनेगा, परसों क्या बनेगा, उसमें कोई पूछने की ज़रूरत नहीं।
जी। अच्छा, जी, जी।
वहाँ पूरा मेनू दिया होता है कि कल क्या बनने वाला है और कल क्या बनेगा, सब आप पढ़ सकते हो आसानी से।
जी, जी। जी। अच्छा, अच्छा, जी सर।
जी गुरु जी।
हुँ, हाँ, फिर अभी आप थे कि 3 बजे क्या दोबारा से रेडी होना पड़ता है?
हाँ, दोबारा से फॉलिंग होगी। फॉलिंग होने के बाद नेक्स्ट गेम परेड होगा, बंदे गेम जाएंगे, गेम खेलेंगे, वही फुटबॉल गेम खेलने के बाद फिर वही शाम को छोड़ दिया जाएगा, पाँच बजे तक गेम होगा।
जी।
फिर शाम को रोल कॉल के लिए सात बजे फॉलिंग होगी, रोल कॉल होगा। रोल कॉल में फिर सारे बंदे एकत्रित होंगे।
सर रोल कॉल में क्या होता है?
रोल कॉल में होता है सारे बंदे एकत्रित होने के बाद काउंट होता है। काउंट होने के बाद पूछा जाता है किसी का मोराल डाउन, किसी का कुछ, पूरे दिन में जो सभी प्रकार की दिक्कतें आती रहती, कठिनाइयाँ आती रहती, बंदे के अंदर विचार आते रहते हैं कि
मतलब सा अ, रोल कॉल में बच्चों की समस्याएँ सुनी जाती हैं जी।
सुनी जाती हैं। उसके बाद वीणा वंदना की जाती है, ईश्वर से कोई प्रार्थना की जाती है।
जी।
प्रार्थना करने के बाद पुनः रोल कॉल छोड़ दिया जाता है। फिर जाओ अपन लंगर में खाना वाना खाओ जाके, खाना खाने के बाद सो जाओ।
हाँ, हाँ। जी।
फिर दस बजे लाइट ऑफ होती है। उसके पहले आपको अगले दिन परेड क्या है, कौन सा परेड नेक्स्ट फर्स्ट में है, फिर सेकंड में है, तो उसकी तैयारी करनी पड़ती है आपको कि पूरी तैयारी करके शाम को रखना पड़ता है, क्योंकि अगले दिन इतना आपको समय नहीं मिलेगा कि आप अपनी तैयारी कर सको।
जी। अच्छा, फौज में अगर देखा जाए तो ट्रेनिंग पीरियड से ही एक दिन की मतलब अगले दिन की तैयारी एक दिन पहले से ही करनी पड़ती है आपको, सारी चीज़ों की।
हाँ हाँ, सारी चीज़ों की, क्योंकि इतना समय नहीं मिलता है।
जी। हाँ, हाँ।
और ट्रेनिंग में बंदों के अंदर बहुत बुरे बुरे ख्याल आते रहते हैं कि सभी प्रकार की कठिनाइयों का सामना पड़ना पड़ता है कि पूरा दिन सुबह से लेकर शाम तक इधर उधर दौड़ना, तो दौड़ने में ट्रेनिंग करने में थोड़ा बहुत मेहनत तो पड़ती है।
जी। जी। जी, जी।
indian army ki training आप लोग भी समझ सकते हो कि कैसी ट्रेनिंग होती है, उसमें कोई ज़्यादा बताने की कोई ज़रूरत नहीं।
जी।
मैंने मोटा मोटा आप लोगों को बता दिया है कि क्या प्रोसेस होता है।
हाँ, हाँ।
और बाकी ट्रेनिंग का तो वही शेड्यूल है, क्योंकि indian army है तो ट्रेनिंग कैसी होगी आप समझ सकते हो, उसके लिए ज़्यादा कोई बताने की ज़रूरत नहीं है।
जी, बिल्कुल।
धन्यवाद।
जी, आप सभी लोगों का जो डाउट्स था, मैं आशा करता हूं कि लगभग लगभग आप सभी के सारे डाउट्स इस वीडियो के माध्यम से क्लियर हो चुके होंगे। अगर अभी भी आपका कोई डाउट्स है तो आप कमेंट के माध्यम से वो डाउट्स पूछ सकते हैं। मैं रिप्लाई के माध्यम से वीडियो बना के मैं आप तक वह डाउट्स क्लियर करने का पूरा प्रयास करूंगा। मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।
जय हिंद गुरुजी।